आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डार्क सर्कल से कैसे छुटकारा पाया जाए आखों के नीचे काले घेरे यानिके डार्क सर्कल न सिर्फ महिलाओं के लिए बलकि पुर्सों के लिए भी एक बड़ी समस्या है ये बहुत अधिक स्क्रिन देखने बहुत कम नेंद लेने तनाव और कई अन्य कारणों से हो सकता है जब आखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं तो हम ठका हुआ महसूस करते हैं और बूही भी दिखने लगते हैं अगर आप भी डार्क सर्कल से परिसान हैं तो दूद का इस्तेमाल करें क्योंकि डार्क सर्कल के इलाज के लिए दूद बहुत फायदेमंद है इसमें तचा को लाइट करने वाले गुन होते हैं आखों के नीचे काले घेरे आने के पीछे कई कारण हो सकते हैं इनमें से एक है अनुवान सिक्ता यानि अगर आपके पड़िवार में और किसी को ऐसी चीजे है तो आपको भी ऐसी हो सकती है दूसरी है उम्र विर्दी यानि अगर आपकी उम्र बहुत जादा हो गई है तो उसकी वज़े से रूखी तचा जादा आसू बहना या फिर कंप्यूटर के सामने देर तक बैठना या फिर आपको किसी भी तरह की मान से किया सारीरिक तनाव है नींद की कमी है या फिर खाने में आप पौश्टिक भोजन को सामिल नहीं करते हैं तो आँखों के नीचे डार्क सरकल्स हो सकते हैं इसे हटाने के लिए आलू का रस और दूद का इस्तेमाल कर सकते हैं अब इसके बनाने का और लगाने का जो तरीका है वो भी मैं आपको बता देती हूँ आपको सबसे पहले एक आलू लेकर उसे कदुकस कर लेना है अब आप कदुकस किये वे आलू का रस निकाल ले एक चमच आलू का रस ले और इसे बराबर मात्रा में ठंधे दूद में मिला ले मिस्रन को कौटन बॉल की मदद से आखों के नीची लगाए इसे 15-20 मिनट के लिए तोचा पर लगा रहने दे और फिर पानी से धोले काले घेरे हटाने के लिए इस उपाय को दूद के साथ रोजाना दुबारा कर सकते हैं अगला उपाय है ठंधा दूद सबसे पहले एक बाउल में थोड़ा ठंधा दूद ले इसमें दो रूइं के गोले भिगो दे कॉटन बॉल्स को आखों के ऊपर इस तरह रखे कि ये डार्क सरकल्स को कवर कर ले इन्हें 20 मिनिट के लिए छोड़ दे और फिर कॉटन बॉल्स को हटा दे ताजे पानी से धोले हर दिन तीन बार ऐसा करे तो आपको काफी जादा फायदा होगा डार्क सरकल्स हटाने के लिए दूद करस्तेमाल करना सबसे आसान तरीका हो सकता है आपके लिए अगला उपाय रहेगा गुलाब जल और दूद ठंधा दूद और गुलाब जल को बराबर मातरा में मिलाए मिस्वन में दो कॉटन पैग भिगो दे इन्हें अपनी आखों के उपर रखें इससे डार्क सरकल्स को कवर कर ले इसे 20 मिन तक लगा रहने दे कॉटन पैग निकाले और ताजे पानी से धोले काले घेरे हटाने के लिए इस प्रक्रिया को दूद के साथ हर हफ्ते तीन बार दोहरा सकते हैं अगला उपआय है बादाम का तेल और दूद बडाबर मातरा में ठंडे दूद में थोड़ा सा बादाम का तेल मिलाए और एक साथ मिला ले तयार हुए इस मिस्वन में दो कॉटन बॉल्स दुबो दे अगला जो उपाय है वो है नेम्बू का एक टेवल स्पून कच्चा दूद ले और इसमें एक चोथाई के स्पून ताजा नेम्बू का रस्ट डाल दे जब दूद फट जाये तो इसमें एक चमच कच्चा सहद मिला ले मिस्रन से आँखों के आसपास 3-4 मिन तक मसाज करें इसे 10 मिन तक लगा रहने दे इसके बाद साधे पानी से धोले इस परकरिया को आप नेमित रूप से दोड़ा सकते हैं उम्मीद करते हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो हुमारे चालों को सब्सक्राइब जरूर करें